नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह। पाकिस्तान ने भारत के सामने घुटने टेक दिए हैं। जी हां, पाकिस्तान अब बेबस और लाचार हो गया है। कोरोना वायरस की जो मार पाकिस्तान पर पड़ी है उसके सामने पाकिस्तान के हालात ऐसे हो गए हैं कि जब 370 कश्मीर से हटाया गया तो ऐठ दिखाते हुए पाकिस्तान ने व्यापार से, भारत से व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन अब लगातार वो भारत से दवाइयां मंगा रहा है। और इसी विषय पर चर्चा के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर पवन त्यागी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। सर, पाकिस्तान की जो बेबसी है, लाचारी है कि किस तरीके से उन्होंने 370 जब हटा कश्मीर से तो ऐठ दिखाते हुए उन्होंने प्रतिबंध लगा दिया व्यापार पर, लेकिन अब जब कोरोना वायरस की मार पड़ी है तो किस तरीके से वो, अ, सारी दवाइयां, अ, जितने भी, अ, दवाइयां थी आयात करा रहा है अपने देश में, तो एक तरीके से पाकिस्तान को उसकी औकात समझ में आ गई है।
देखिए, ये जो दवाई मंगाई है, ऐसा भी खबरें हैं कि पाकिस्तान ने इस दवाई के नाम पर ही एक घोटाला भी कर दिया है, क्योंकि जो प्रतिबंध हटाया था वो इस नाम पे हटाया था कि जो कैंसर का, कैंसर की दवाई में प्रयुक्त होने वाला कच्चा माल है वो भारत से वो मंगाता था।
जी। जी।
लेकिन अभी तो देखने में आ रहा है कि विटामिन की गोलियां और छोटी-मोटी कच्चा माल तो ऐसा भी मंगाया। और क्यों मंगाया ज़्यादा ऑर्डर उसने देके ये, ताकि उसमें घोटाला कर सके, क्योंकि इस समय पाकिस्तान कंगाल हो चुका है और इमरान जो सरकार है वो फेल हो चुकी है पूरी तरह, वहाँ जनता त्राही त्राही कर रही है। ऐसे में इमरान खान अभी भी कोरोना के टाइम में उन लोगों को इलाज करने के बजाय इलाज के नाम पर ये जब जनता ने मांग की है कि भाई जब पूरी दुनिया भारत से क्लोरोक्वीन मंगा रही है, अमेरिका जैसा देश, इटली जैसा देश, सऊदी के कई देश वो मंगा रहे हैं, तब तुमने क्यों बैन लगा रखा है? केवल अपनी एक जिद पे अड़े हुए हो, केवल एक आतंकवादी संगठनों के दबाव में हो।
जी। जी।
जब यहाँ लोग मर रहे हैं, ऐसे में आप क्यों नहीं मंगा दे रहे हो? तो इस वजह से उसको झुकना पड़ा जनता की मांग की वजह से।
जी।
लेकिन यहां भी वो बाज नहीं आए अपने घोटालों को करने के लिए। जैसा कि ये सरकार है, फेल है पाकिस्तान की, वो कमजोरी दिखाती है और भारत के लिए तो अच्छा ही है। मैं तो कहता हूं भारत से वो दवाइयां मंगा रहा है और सामान भी मंगाए। Modi जी तो चाहते ही हैं कि भारत का सामान, भारतीय कंपनियों का सामान विश्व में जाए, और यही Modi जी की योजना है।
जी। जी। हम्म।
उन्होंने जो कल का उद्बोधन देश को दिया है, स्वदेशी अपनाने के लिए जो कहा है, स्वावलंबन के लिए जो योजना बनी है और जो 20 लाख करोड़ का पैकेज की जो घोषणा हुई है, उसमें वित्त मंत्रालय की तरफ से भी जो आज घोषणाएं हुई है, वो आपने देखा कि लघु उद्योग, बड़े उद्योग और उनके लिए जिस तरह की राहत पैकेज की बात की है वित्त मंत्रालय ने, वित्त मंत्री जी ने, वो साफ दिखा रहा है कि अब भारत के इरादे वो हैं जो कभी पहले ये भारत होता था सोने की चिड़िया।
जी। जी।
भारत से पूरे विश्व में ये व्यापार होता था, लेकिन ये तो यहाँ इस देश को लूटने के लिए कुछ लुटेरे आए, अंग्रेज आए, जिन्होंने यहाँ आकर के कपड़े की कंपनियाँ लगाई, क्योंकि हमारा देश तो कृषि प्रधान देश है, हम लोग सूती कपास पैदा करते थे, सूती कपड़े पहनते थे। लेकिन जब वो अंग्रेज आए तो उन्होंने हमें सिल्क के सपने दिखाए, टेरीकोट, महीन कपड़ा। लोगों को लगा कि ये जो कपड़े हैं इनके पास बड़ी अच्छी फैक्ट्रियाँ हैं लगाने की, इनका कपड़ा बड़ा महीन है और हम मोटा खद्दर पहनते हैं। तो अंग्रेजों की ये जो कपड़े की टेक्निक थी उसको लेकर के वो आए थे। कलकत्ता में उन्होंने कंपनी लगाई, अपनी ईस्ट India कंपनी लाए, लेकिन उस एक ईस्ट India कंपनी के नाम पर उन्होंने भारत को गुलाम बनाया। ये हमारा इतिहास है देश का कि कोई व्यापार के बहाने से भी किस तरह से इस देश को गुलाम करने की साजिश रच सकता है या गुलाम करने की सोच सकता है। लेकिन वहीं हमारे देशवासियों ने क्या किया, जब ये देखा कि भाई ये जो अंग्रेजों की चाल थी, ये तो कंपनी और कपड़ा तो एक बहाना था, भारत में विकास करना ये एक बहाना था, असल में तो ये जो भारत की प्रभुता है उसको तो लूटना था, संपदा को, और संपदा को लूटने आया था वो। तो इसलिए जब चाल को समझ लिया तब इस देश में आंदोलन हुआ और उस आंदोलन में स्वदेशी आंदोलन खड़ा हुआ। तो वो कलकत्ता से शुरू हुआ था आंदोलन, और उस आंदोलन के जरिए अंग्रेजी, जो अंग्रेजों के कपड़े थे उसके बहिष्कार की घोषणा हुई और उन कपड़ों की होलियाँ देश में जगह-जगह जलाई गई और वो स्वदेशी आंदोलन एक बड़ा आंदोलन चल के निकला और ये तय हुआ कि अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई हम कोई भी चीज प्रयोग नहीं करेंगे। और इस स्वदेशी आंदोलन के चलते ये अंग्रेजों को यहाँ से भागना पड़ा। तो आज भी जो Modi जी ने स्वदेशी की घोषणा की है, वो एक देश के प्रधानमंत्री हैं जो दुनिया की जो समझौते होते हैं व्यापार के, उससे वो बंधे होते हैं। लेकिन Modi जी का जैसा वर्किंग स्टाइल है कि वो किसी भी ना किसी काम में हिंट देते हैं, बाकी काम हमको सोचना है। तो उन्होंने जो इस समय हिंट दिया है वो उन्होंने पिछले जितने भी सत्तर पिछहत्तर साल देश को आज़ाद होते हुए हो गए, उसमें आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान चाइना के साथ मिलकर आए दिन हमारे देश के नुकसान में लगा रहता है, आतंकवाद को बढ़ा रहा है, हमारी देश की सीमाओं पर कब्जा करके बैठा है और वो और भी कोशिश कर रहा है कि इस भारत में कैसे नुकसान पहुंचाया जाए। चाइना को और पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हमारी सेना सक्षम है। हमारे सेना के प्रमुख अभी नरवणे ने भी उनको ये बता दिया है कि हमारी सारी सेना पूरी तैयार है, यदि आतंकवादियों ने घुसपैठ करने की कोशिश की तो उनको मुंह तोड़ जवाब ही नहीं दिया जाएगा। इस बार हम पाकिस्तान में अंदर होंगे और पीओके को खाली करा लिया जाएगा। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि यदि किसी दिन हमारी सेना ने शौर्य दिखाया तो उसके पीछे पाकिस्तान के पीछे चीन खड़ा हो जाएगा। और यही बात हम देशवासी भी जानते हैं, Modi जी भी जानते हैं, और इसीलिए उन्होंने हमें हिंट दिया कि स्वदेशी अपनाओ। इसका मतलब यह है कि हमारी जरूरत की जो चीजें हैं वो हम जरूरत की चीजें इस देश में पैदा करेंगे, इस देश की कंपनियां बनाएंगी और इस देश की कंपनियों के द्वारा बना हुआ सामान ही हम प्रयोग करेंगे। ये अगर हम आज प्रण लेंगे तब ये जो विदेशी कब्जा करने की नीयत से चाइना और पाकिस्तान ये आए दिन आतंकवाद जो हमारे देश में फैला रहा है, इनके मंसूबों पर पानी फेरने के लिए हम सफल होंगे। क्योंकि आज हम जैसा देख रहे हैं कि चाइना का बाजार इतना हमारे भारत में आ गया है कि आज रबड़ का छल्ला से लेकर और बड़ी-बड़ी मशीनें और एक-एक चीजें बाजार में छाई पड़ी हैं जिस पे मेड इन चाइना लिखा होता है।
जी। जी।
उसकी तरफ से एक सस्ते स्तर के फोन दिए जाते हैं। अब आप देखिए, अगर कोई भारतीय कंपनी तो नहीं है इस मोबाइल के उसमें, लेकिन आप देखेंगे कि यदि हम कोई अमेरिकन कंपनी का फ़ोन देखते हैं और बनिस्पत चाइना का देखते हैं तो हमें लगता है चाइनीज फ़ोन तो सस्ता है, तो सस्ते के चक्कर में हम जाते हैं। अब आप देखिए, उसके बाद ये सब चीज़ें देखने के बाद भी इस देश में स्वदेशी आंदोलन चला। क्यों चला? क्योंकि आप देखिए, जब ये इस देश में अंग्रेज आए, उन्होंने आकर के यहाँ रेलगाड़ी चलाई, पहले तो नहीं थी। उन्होंने आकर के यहाँ बहुत अच्छी अच्छी बिल्डिंगें बनाई, पहले तो वो नहीं थी। विकास हमारे भारत का पहले से रहा है, भारत सोने की चिड़िया रहा है। आज भी ऐसे मंदिर और बिल्डिंग हमारे देश में हैं जिसकी कलाकृति ऐसी है कि जो विश्व में मानी जाती हैं। लेकिन जब अंग्रेज आए तो इन्होंने यहाँ विकास के नाम पर, जिससे कि देशवासियों को वो कह सकें कि हम तो जी इस देश में व्यापार के साथ विकास कर रहे हैं। कुछ लोग उस समय भी उनकी पैरवी करते थे कि देखिए इन्होंने रेल बना दी है, इन्होंने अच्छे कपड़े बना दिए हैं, हम तो मोटा खद्दर पहनते थे, ये पतला वाला कपड़ा आ गया है, इसमें सलवट नहीं पड़ती, आदि आदि। लेकिन इस देश में जो देश से प्रेम करने वाले लोग हैं, उन्होंने तय किया।
जी।
आपको एक उदाहरण देता हूं कि हमारे भारत के अंदर हरिद्वार से लेके एक नहर बनाई गई, गंग नहर उसका नाम है। वो गंग नहर गांवों में सिंचाई करने के लिए योजना से अंग्रेजों ने बनाई।
जी।
जब वो नहर का निर्माण हुआ, उस समय अंग्रेजों ने ऐसी टेक्निक का इस्तेमाल किया कि वो भारत में एक नहर ऐसी है जिसको साल में कभी खसाई की जरूरत नहीं पड़ती। खसाई माने उसके अंदर, क्योंकि वो गंगा का पानी आता है तो रेत जम जाता है नहरों में, और नहर में से जब रेत जम जाएगा तो उसको निकालने के लिए वो पानी को बंद करना पड़ता है, मशीनों से उस रेत को बाहर निकालना पड़ता है।
वहाँ उसमें घास खड़ी हो जाती है, लेकिन अंग्रेजों ने उसको गिलास के आकार में बनाया, ऊपर से चौड़ा नीचे से कम, ताकि पानी घूमता हुआ चलता रहे और वो रेत वहीं कहीं टिकता नहीं। ऐसी टेक्निक। नंबर दो, दूसरा उदाहरण, रेलवे पुल बनाए। दिल्ली के अंदर भी जो पुराना रेलवे पुल है जिसके ऊपर से ट्रेन जाती है, नीचे से लोहे का जो पुल बोलते हैं, नीचे उसमें बसें और कार चलती हैं। बसें तो अब बंद हो गई हैं लेकिन कार चलती है। ये पुल जो है बहुत पुराना और इस तरह के भारत में बहुत सारे पुल अंग्रेजों ने बनाए, तो उसके अंदर नट बोल्ट नहीं है, वो ट्रेन चलने के कारण से मजबूती के साथ रखा है। उसमें ऐसी रिपीट लगाई गई है जो नट बोल्ट क्योंकि ढीले हो जाते हैं तो उसमें रिपीट लगाई गई है, टेक्निक उसमें हाई इस्तेमाल हुई। तब क्या ऐसी नहर बनाना जिसमें खसाई की जरूरत नहीं पड़ती, जिसमें रेत नहीं जमता, ऐसी टेक्निक की उन्होंने नहर बनाई, ऐसे पुल बनाए, ऐसी रेल बनाई, ऐसा कपड़ा बनाया जो हमारे देश में नहीं था। तो क्या विकास के नाम पर हम इस देश को गुलाम होने देते? क्या यह देश गुलाम ही रहता हजारों साल? नहीं। गुलामी की जिंदगी क्या होती है वो हमने अभी देखी नहीं है, क्योंकि हमने आजाद भारत में जन्म लिया है। जिन लोगों ने गुलामी में सांसें ली हैं वो बताते हैं कि क्या मंजर था। अभी कुछ बुजुर्ग ऐसे हैं जिन्होंने वो आजादी की लड़ाई में भाग लिया है, वो बताते हैं कैसा हाल था इस देश का, कि देशभक्ति का गान गाना, देशभक्ति की बात करना, उनको जेलों में भर दिया जाता था, उनको जो है परेशान किया जाता था और उनकी मर्जी चलती थी अंग्रेजों की, जिसको चाहे उठा दें। हमारे देश के अनेक देशभक्तों को काला पानी की जेल में डाल दिया गया। यहां गुलामी क्या चीज होती है ये हम नहीं जानते और इसलिए आज की पीढ़ी इस बात को नहीं समझती कि ये गुलामी क्या चीज होती है। और इसलिए बड़े आसानी से लोग कह देते हैं अरे हमें तो सस्ते से मतलब है, हमें तो क्वालिटी से मतलब है, क्वालिटी हाई अगर चाइना दे रहा है तो फिर India नहीं दे रहा है तो क्या करेंगे? तो क्या हम अपनी मां को गुलाम होने देंगे? ये विचार करने की बात है। एक देशभक्त पुत्र को ये शोभा नहीं देता। और इसलिए Modi जी का जो आह्वान है वो इस विचारधारा का आह्वान है, क्योंकि उन्होंने ये बोला भी है कि हम ये मातृभूमि केवल एक भूमि का टुकड़ा नहीं है, ये जमीन, ये भारत, ये हमारी माँ है और हम इसके पुत्र हैं, हम इसकी संतान हैं। तो अपने मन में ऐसी फीलिंग लाएं कि इस माँ को यदि कोई परेशान करेगा, अगर मेरी माँ का कोई अंग काटने की कोशिश करेगा, जैसा कि इस देश में कई बार हो चुका है, अफगानिस्तान बन गया, बंगाल बन गया और इसी में पीओके का कब्जा कर लिया गया, इसी में पीओके को कब्जा कर लिया गया, इसी में चाइना ने हमारा भूभाग दबा लिया, तो ये हमारे भारत को, भारत माता को परेशान किया गया है। अभी आजादी के नाम पर जो हमें आजादी सन उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली वो टुकड़ों की आजादी है। वो जो अखंड भारत है वो कहाँ है अब? लेकिन हमें वो अखंड भारत दोबारा से प्राप्त करना है।
वही हमारी असली मां का विशाल रूप और पूरा रूप है। उसके लिए हमें अफगानिस्तान, हमें चाइना, हमें पाकिस्तान जैसे देशों से जूझना पड़ेगा और उसका एक ही बढ़िया तरीका है, स्वदेशी। जब हम स्वदेशी अपनाएंगे, हमारा देश आत्मनिर्भर बनेगा, हमारे देश की आर्थिक व्यवस्था की उन्नति होगी, हम आत्मनिर्भर हो जाएंगे। तो आज देखिए दुनिया के कई देशों ने हमारी तरफ देखा और हमसे दवाई मंगाने को वो मजबूर हुए। कैसा होगा ये देश कि कल को हमारे देश से अधिकतम चीजें विदेश के लोग मंगाएं, तो हमारी आर्थिक स्थिति जब अच्छी होगी तो ये देश उन्नति करेगा और दोबारा से ये देश अखंड भारत बनेगा और सोने की चिड़िया बनेगा।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल सही कहा आपने। दवाइयां ही नहीं, 45 ऐसे देश हैं, 45 से ज़्यादा देश हैं जहां हम खाने पीने का सामान भी निर्यात कर रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।